Hello everyone, आज हम math की class में table की जो series हम लोग लेकर आए हैं, उसमें 51 से लेकर 60 तक पिछली हम classes में आपको करा चुके हैं 31 से 40, 41 से 50 और 2 to 20, 21 से 30 हम आपको करा चुके हैं और उसमें 9 के table से हमने आपको tricky बताया था, कि किस तरीके से आप tables को easy बना सकते हैं ठीक है, आज की हम class में शुरू करते हैं 52 का table, बिना दिमाग की कसरत किये हुए कैसे हम लिखते हैं 52 का table places पर focus करना है, हमेशे बताया है, तो 52 के अंदर जो 2 का जो place है, वो क्या है, once इसलिए हमने 2, once के column में रखा है और 5 जो है, 10s, 10s के column में अपने अपने घरों में दोनों बैट गए है, अब हमने करना क्या है, कि जो once में 2 का हमने value रखी है, to value रखी है once में, तो इस 2 को हमने इसका table लिखना है, 2 का, सबको आता है easily, पहले से हम इतना वर्क इसलिए कर रहे हैं ताकि आपको जादा से जादा concept कम समय में clear कर सके, अगर यह सब हम लिखने बैठेंगे, वीडियो स्टार्ट होने के बाद, तो एक ही table में बहुत जादा लंबा time खिच जाएगा अब आपको concept भी clear हो गया है कि किस तरीके से table हमें करना है, tense में हमने 5 जो उसका place है, 5 का वहां रखा है, 5 का table इस तरीके से इतना समझ में आ गया, अब बनाते हैं 52 का table कैसे easily हम लिख पाएंगे, जिसका जो place है, उसके according हम जो है, उस place को लिखते हैं 52, यहाँ पर हमने लिखा, यह 2 और यह 5, उसके बाद हमने 4 जो 1s की value है, as it is 1s के नीचे, और 10 इस तरीके से, समझ में आ गया, तो यह आपका हो गया, 104 फिर नेक्स्ट, जब तक double digit दोनों line में नहीं आ जाती है, तब तब plus हम नहीं करते हैं, अब यहाँ पर आप देखे, यहाँ पर इधर single है और इधर double है, यह इधर 6 और 5 और 1, ओके, इतना के लिए रहें, अब हमारा नेक्स्ट है, 8, इधर 0 और 2, अब आती है बारी, जो 1s के घर के अंदर, जो 10s family के लोग बैठे हुए हैं, उनको इधर transfer करनेगी, लेकिन उनको हम क्या करेंगे, प्लस करके भेजेंगे, 0 और 1 प्लस 5, 6 और 2, ओके, इधर नेक्स्ट में 2, जीरो में हम 1 प्लस करेंगे, तो क्या हैगा, 1 और 3, 4, नेक्स्ट और 5 प्लस 1, 6 और 3, 6, 0 में 1 प्लस किया, 1, फिर 4, 8 प्लस किया, 8 हमने as it is उतारा, और यह 5 प्लस 1, आपका 6, और यह 4, इधर 0, 0 में 2 प्लस किया, 2 और यह 5, ओके, यह कॉंसेप्ट के लिए हैं आपको, अब हम ध्यान से इसको देखें, 52 1 जा 52, 52 2 जा 104, 52 3 जा 156, 52 4 जा 208, 52 5 जा 260, 52 6 जा 312, 52 7 जा 364, 52 8 जा 416, 52 9 जा 468, 52 10 जा 520, समझ में आ गया, एक बारी और ध्यान से देखें, 52 1 जा 52, 52 2 जा 104, 52 3 जा 156, 52 4 जा 208, 52 5 जा 260, 52 6 जा 312, या 312, 52 7 जा 364, 52 8 जा 416, 52 9 जा 468, 52 10 जा 520, विर्कुल हम ये भी जानते हैं कि इतने बड़े टेबल को बोलने में बहुत दिकत होती है, इसलिए बहुत केरफुली हमें बोलना पड़ता है, आगे अब नेक्स टेबल हम 54 का, ठीक है, एक ही वीडियो में हम दो टेबल इसलिए दे रहे हैं, ताकि आपको जल्दी जल्दी ये सीरिस कम्प्लीट हो जाए, क्योंकि concept तो आप सबको किलियर ही है, 54 में वही concept, places, 4 जो है, उसकी जो place है, वो क्या है, once और five की क्या है, tens, हमने यहाँ पर four का टेबल लिखा, और इधर लिखा five का, यहाँ तक तो बच्चों को सबको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा, अब हम लिखते हैं, 54 का टेबल, is that clear now? ठीक, अब यहाँ पर हमें plus करना है, क्योंकि दोनों ही column में आ गए हैं, double digit, 2 as it is, once में, place में, और five plus one, six, और यह one, ओके, यहाँ six, zero में one plus करेंगे, one, और यह two, इतना दो समझ में आ गया अच्छे से, फिर इधर zero, five में two plus किया seven, और फिर यह two, next four, zero में two plus किया two, और यह three, फिर eight, five में two plus किया seven, और फिर three, next में two, zero में three plus किया three, फिर यह four, six, five में three plus किया eight, और यह four, यह zero, zero में four plus किया four, और यह five, बन गया कितना इसी लिए? 54 one जा 54, 54 two जा 108, 54 three जा 162, 54 four जा 216, 54 five जा 270, 54 six जा 3 24, 54, 54 seven जा 378, 54 eight जा 4 32, 54 nine जा 486, 54 ten जा 5 40, बहुत ध्यान से और slow हमें इसलिए बोलना है कि बहुत लंबा यह one स्टेंस हंडेड की प्लेसिस वैल्यूज आ जाती हैं तो बोलना थोड़ा टेड़ा हो जाता है, देखने के लिए धन्यवाद, लाइक सब्सक्राइब करना न भूलें, दोस्तों को जरूर शेयर करें, बाई!